हेलो फ्रेंड, सबसे पहले तो Basant Panchami के शुभ अवसर पर ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ बसंती स्वीट्स, जिसे आप येलो स्वीट्स भी बोल सकती हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। कहते हैं ना कि Basant Panchami के दिन पीला भोग चढ़ाना चाहिए, आप भी इसे ज़रूर बनाइए। मैं इसीलिए पीला भोग बना रही हूँ आज। देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में ये। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी लोगों से निवेदन है कि अगर आपको ज़रा सी भी हमारी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी बनाते हैं। एक पैन में हम तीन कप के करीब पानी गर्म होने के लिए देंगे और इसका उबलने का हम वेट करेंगे। तीन कप के करीब पानी है हमारा, उससे थोड़ा ज़्यादा ही है लेकिन कम नहीं डालेंगे हम, ठीक है। और इसमें दो चम्मच के करीब हम तेल डाल देंगे, रिफाइंड डालना है। और इसमें एक चम्मच के करीब घी भी डाल देंगे। जब उबलेगा ये उसी टाइम डालना है। और इसमें हम ड्राई फ्रूट्स को पीस के डाल रहे हैं। इसको हम जो पीसे हैं ना, थोड़ा बादाम पीस दिए हैं और दो चम्मच के करीब नारियल का बुरादा है, तो उसको तो नहीं पीसे हैं, लेकिन यदि आपके पास नारियल का बुरादा नहीं है तो आप नारियल को भी गहरी जो होता है ना उसको कद्दूकस करके इसमें डाल सकती हैं। और इसमें हम फूड कलर डाल दिए हैं, थोड़ा सा एक चुटकी के करीब डाले हैं। यदि आप इसको नहीं डालना चाहती हैं तो कोई बात नहीं, आप इसमें हल्दी डाल दीजिए। और इसको हम अच्छे से उबालने का वेट करेंगे। इधर हमारा ये उबल गया है, इसको हम एक साइड में करके रख दिए। एक कढ़ाई में हम एक चम्मच के करीब भर के घी डाले हैं। थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि हम उसमें रिफाइंड और घी ऑलरेडी हम पानी में डाल चुके थे। और इसमें हम मीडियम टू लो फ्लेम पे सूजी को हम फ्राई करेंगे। ज़्यादा नहीं गैस को तेज करना है, नहीं तो ये जल जाएगा। इसको मीडियम फ्लेम पे ही हमें चलाते जाना है। देखिए ऐसे ही फ्राई करते जाना है। इस एक कटोरी हम सूजी लिए हैं, तीन कटोरी हम पानी डाले थे इसीलिए। चाहे तो आप बड़े वाला बर्तन से भी तीन एक का रेशियो रख सकती हैं। और इसको हम अच्छे से फ्राई हो गया है हमारा सूजी। अब इसमें हम जो पानी उबाले थे इसको हम धीरे धीरे करके इसमें डालेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे ही डालना है। इसके छींटे बहुत पड़ेंगे आपको, कढ़ाई ज़्यादा गर्म रहती है तो पानी पड़ना शुरू हो जाता है। ऐसे ही इसको मिलाते जाएँगे हम। देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है देखने में ये। ऐसे ही इसको फ्राई करते जाएँगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे ही करना है, ये आपको ध्यान रखना है, नहीं तो नीचे से ये जल जाएगा, थोड़ा पानी जल्दी जल जाएगा तो अच्छा नहीं होगा। फिर जब पानी पूरा जल जाएगा तो इसमें हम एक कप सूजी है तो एक कप के करीब हम चीनी डाल देंगे। यदि आप मीठा ज़्यादा खाना चाहती हैं तो एक से थोड़ा ज़्यादा कर दीजिए, एक मुट्ठी और ज़्यादा बढ़ा दीजिए। बस इसको ऐसे ही हम फ्राई करते जाएँगे। इसमें हम इलायची भी डाले थे कूट के, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है इसकी। ऐसे ही फ्राई करते जाएँगे। इस बार आप ज़रूर सरस्वती पूजा में इसको बनाइए। आप जब आप बना के खाएँगी ना तो बोलेंगे हाँ ये बहुत टेस्टी बनी है। ऐसे ही आप फ्राई करते जाइए।
Basant Panchami के शुभ अवसर पर आप ज़रूर बनाएँ ये पीली मिठाई का प्रसाद। खाने में बहुत ही टेस्टी बनेगी। और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसी लगी ये रेसिपी आपको। एक प्लेट में हम अब रिफाइंड लगा लेंगे थोड़ा सा। आप चाहे तो घी भी डाल सकती है, लेकिन मौसम अभी थोड़ा ठंडा है तो घी जमा हुआ सा लगेगा, अच्छा नहीं होगा। इसमें हम रिफाइंड ही डाल देंगे थोड़ा और इसमें हम अच्छे से थाली में सजा देंगे। ऐसे ही दाब दाब के हमें ऐसे बिठा देना है। जब ये अच्छे से सेट हो जाएगा तो इसको कुछ देर के लिए हम छोड़ देंगे, तभी ये अच्छे से सेट होगा। देखिए कितना हाथ में हमारा घी लग रहा है। घी पहले भी डाले थे, बाद में भी डाले। कुछ देर के बाद ये अच्छे से हमारा सेट हो गया है। इसको हम किसी बर्तन में पलट लेंगे। देखिए कितने अच्छे से ये तैयार हो गया है। इसको हम चाकू से काट लेंगे। जिस भी शेप में आप काटना चाहती हैं आप काट लीजिए। देखने में तो ये बहुत ही सुंदर कलर लग रहा है। ये एकदम Basant Panchami में तो आप ज़रूर इस रेसिपी को एक बार ट्राई कीजिए। बहुत ही कम समय में और घर की ही चीज़ों से बनकर तैयार होगी। इसे बनाना तो बहुत ही आसान है और बहुत जल्दी भी बनके तैयार होगी ये। इसमें थोड़ा हम केसर भी डाल देंगे, काजू है तो काजू डाल दीजिए, बादाम है तो बादाम से आप डेकोरेट कर दीजिए। देखिए हम तोड़ के थोड़ा आपको दिखा रहे हैं कितना सुंदर लग रहा है ये। इसको तो बहुत जगह लोग तुड़का करके भी बोलते हैं, हम लोग इसको तो स्वीट्स के नाम से ही बोले हैं। आप इसको क्या नाम देंगी आप ज़रूर बताइएगा। देखिए इसमें हम दो चार काजू भी डाल दिए हैं। इस बार इस Basant Panchami ज़रूर इस प्रसाद को ट्राई कीजिए। फिर मिलते हैं एक नई टेस्टी बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।